नमस्कार, दलीकल इंदन के इस एपिसोड में आप सारी लोगों का फिर से स्वागत है, दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, और उस वीडियो में मैंने बताया था, Honorable Chief Justice of India N.V. Ramana के बारे में, और मैंने कहा था कि जो C.G.I. साहब हैं, वो एक बहुत ही humble background से आते हैं, और उनके पिता एक farmer थे, मैंने ये भी बताया था कि लोग करने से पहले, वो कुछ दिन तक पत्रकारिता भी किया था, और local newspaper में वहाँ पे journalism करते थे, उसके बाद उने लो Supreme Court of India में कई जजों का appointment किया गया, जिसमें से एक जज है, Justice C.T. Ravikumar, Honorable Justice Ravikumar, जब केरला High Court में farewell speech दे रहे थे, तब उन्होंने बताया, उनके जो father थे, वहां के judicial magistrate के court में कलर्क थे, judicial magistrate court क्या होता है, judicial magistrate court सबसे lowest position होता है, पहला आदालत, सबसे निशली आदालत की ज तो केरल के judicial magistrate first class के court में उनके father जो है, कलर्क थे, और उसके बाद आज जब उन्होंने अपने बारे में बताया, Justice C.T. Ravikumar ने तो कहा, कि आज वो देश की सरवच न्याले, इससे उपर कोई न्याले नहीं है, वहां पहुँच गया है, आप समझे कितना motivating चीज है यह, उन के तमाम न्यालें में से एक अच्छा खासा position रखता है, strong है, वहां के judge बन गए, कितनी अजीब बात है, जब आप law की दुनिया में आएंगे, तो कई लोग आपको demotivate करने का प्रयास करेंगे, regular routine manner में, चाहे वो गाओ वाले हो, चाहे समाज वाले हो, ताओ जी हो, ताओ Chief Justice of India, जो भी मरतवान में है, उनके बाबुजी एक farmer थे, कैसे बन गए, तो इन तमाम demotivating factor से बिलकुल अपने आपको sideline कीजिए, और कहना है, कि आपको जो कहना है कीजिए, जो सुनना है सुनिए, अपना rhythm maintain करें, और law की दुनिया में, खूब मेहनत करें, जब honorable justice, CT रभी कोई shortcut Supreme Court के judge बनने में, आपको मदद नहीं कर सकता, कोई shortcut High Court के judge बनने में, आपको मदद नहीं कर सकता, आपको मेहनत करना पड़ेगा, आपको litigation करना पड़ेगा, वकालत करना पड़ेगा, और उसके बाद ही, आप उपर के अदालतों में, judge बन सकते हैं, Honorable Justice City रभी कुमार ने 1986 में अपना practice प्रू किया था और 2009 में उन्हें High Court का नयाधिस चुन लिया गया था और इतना लंबा सफर ते करने के बाद आज देश की स्थरवोच चन्याले में जजज बन गया आशा करता हूँ किस वीडियो से आपको जरूर कुछ न कुछ motivation मिला होगा तो वैसे लोग जो ये कहते हैं कि आप log करके कुछ नहीं कर पाओगे उपर नहीं जा पाओगे जो कुछ नहीं करते हैं log कर लेते हैं उनके लिए ये वीडियो में ने मनाया है अपने आपको motivated रखें और हमेशा कड़ी महनत करते रहें मेरी बात माने इस profession में यदि आप धंग से महनत करते हैं तो इतनी उंचाई पे जा सकते हैं जो शायद किसी दूसरे profession में नहीं जा गए आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आपने कोई जरूर नया चीज़ सीखा होगा चले फिर से मिलते हैं किसी और टापिक में तब तकरी नमस्कार